So basically our statement says in some parts of the world के वर्ल्ड के कुछ पार्ट्स में traditional festival celebrations have disappeared and are disappearing. जो ट्रेडिशनल फेस्टिवल की सेलिब्रेशंस हैं वो बहुत डिसअपियर भी हो गई है, मतलब ख़त्म भी हो रही है और डिसअपियरिंग भी हो रही है, ठीक है, हो भी रही है ख़त्म और कुछ हो भी गई है। Why is this happening, ऐसा क्यों हो रहा है, आपको इसके कॉजेज बताने हैं। What problems is this causing, और इसकी वजह से क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो रही हैं। What problems can be taken to counter this situation, और इस situation को सॉल्व करने के लिए क्या-क्या किया जा सकता है। सो लेट्स सी कि इसके क्या कॉजेज और क्या प्रॉब्लम्स। वैसे तो आपको ये सिर्फ दो टर्म्स में ही आएगा कि कॉजेज और सोल्यूशन बताओ और प्रॉब्लम और सोल्यूशन बताओ, बट मैंने इस वीडियोस में तीनों को कवर किया है। So let's see. So let's talk about causes first. So हमारा फर्स्ट कॉज है ग्लोबलाइजेशन। अब ग्लोबलाइजेशन होता क्या है? ग्लोबलाइजेशन का मतलब होता है कि जो पूरा वर्ल्ड है ना वो कनेक्टेड है। अब अब ये कैसे, आप इसको एक्सप्लेन कैसे करोगे, तो आप इसमें कह सकते हो कि जो टेक्नोलॉजी है, जो टेक्नोलॉजी है वो एडवांस होती जा रही है। Technology is advancing day by day, जिसके कारण क्या है, जो लोग हैं ना वो एक दूसरे से बहुत ज़्यादा वर्ल्ड वाइड कनेक्टेड है। दूसरे, दूसरी कंट्री में क्या हो रहा है उनको पहले से ही पता चल जाता है, तो उनको उनके बा-, उनके जो ट्रेडिशंस होते हैं, ठीक है, इवेंट्स हो रहे हैं, जितने भी फेस्टिवल्स हैं, तो उनके बारे में पता चलता रहता है। Get to know about each and every festival and event, ठीक है, जिसके कारण क्या है वो उनके तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट होते जा रहे हैं और उनको ही सेलिब्रेट कर रहे हैं, जिसके कारण जो ट्रेडिशनल फेस्टिवल्स हैं उनको वो फॉरगेट करते जा रहे हैं। तो ये भी एक बेसिक रीज़न है कि जिसकी वजह से जितने हमारे ट्रेडिशनल फेस्टिवल्स हैं, सेलिब्रेशंस हैं, डिसअपियर हो भी गए हैं और डिसअपियर होते भी जा रहे हैं। सो, हमारा सेकंड कॉज है माइग्रेशन, कि जो माइग्रेशन की रेट है ना वो डे बाय डे इंक्रीज होती जा रही है। अब इसमें हम क्या बोल सकते हैं, अब इसमें हम बोल सकते हैं कि due to the advancement of access to more transportation services. अब हम इसमें क्या बोलेंगे कि जो आजकल लोग हैं ना एक प्लेस से दूसरी प्लेस पे बहुत इजीली मूव हो सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे ट्रांसपोर्टेशन के सर्विसेज अवेलेबल है, लैंड ट्रांसपोर्ट हो गया, एयर ट्रांसपोर्ट। अब एयर ट्रांसपोर्ट यहाँ पे मेन है कि हम कह सकते हैं कि due to advancement in the air travel, तो लोग क्या है इजीली मूव हो सकते हैं एक प्लेस से दूसरी प्लेस पे, एक कंट्री से दूसरी कंट्री में। और इन मूव होने के कारण क्या हो रहे हैं कि लोग अपने स्टडी पर्पस के लिए, जॉब्स के लिए, ठीक है, स्टडी, जॉब्स, इनके लिए दूसरी कंट्रीज में ही रहना पसंद कर रहे हैं, वो वहीं पर सेटल डाउन हो रहे हैं, जिसके कारण क्या हो रहा है, उनको अपनी फैमिली से दूर रहना पड़ पड़ रहा है। और जिसके कारण क्या है कि जो उनकी फैमिलीज हैं उनसे दूर है, गैप ज़्यादा है, so they are unable to learn about their cultural events, so that's why they are adopting the foreign culture more, जिसके कारण भी जो हमारी कल्चर्स की डिसअपियरेंस ज़्यादा हो रही है। सो, हमारा थर्ड मेजर कॉज है हेक्टिक शेड्यूल। अब हेक्टिक शेड्यूल का मतलब क्या होता है कि जो लोग हैं आजकल बहुत ज़्यादा बिजी हैं। अब हेक्टिक शेड्यूल के आप के अंदर क्या एक्सप्लेन करोगे, हेक्टिक शेड्यूल में क्या कह सकते हो कि आजकल ना इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा हो रही है, इन्फ्लेशन डे बाय डे बढ़ी रही है। इन्फ्लेशन का मतलब होता है महंगाई, कि इसलिए क्या है लोगों के लिए सर्वाइव करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो गया है, उनको डे एंड नाइट काम करना पड़ता है, ठीक है। तो इसलिए क्या कर रहे हैं जो लोग हैं वो ओवर टाइम काम कर रहे हैं। So you can say they work day and night to fulfil the desires of their family members as well as they do overtime. So इसलिए उनके पास लैक ऑफ टाइम है, they are unable to spend time with their family member, जिसके कारण क्या है वो अपने फैमिली मेंबर्स के साथ काम भी नहीं। आप ये भी बोल सकते हो कि यहाँ इन्फ्लेशन के कारण जो दोनों पार्टनर्स है, both partners work day and night to fulfil the demand of their children, तो इसलिए वो ओवर टाइम भी कर रहे हैं, वो टाइम भी नहीं स्पेंड कर पा रहे, जिसके कारण क्या है जो उनको पता है अपनी कल्चरल वैल्यूज़ के बारे में, उनको सेलिब्रेट, उनकी वैल्यूज़ वो अपने बच्चों को दे ही नहीं पा रहे। तो हम कह सकते हैं कि इसकी वजह से भी जो हमारे ट्रेडिशनल फेस्टिवल्स है वो डिसअपियर हो रहे हैं। सो ये तीन कॉजेज थे, इसका एक और कॉज है वो आपको मैं अभी बताती हूँ। सो हमारा लास्ट कॉज है सोशल प्रेशर। अब सोशल प्रेशर के अंदर क्या आएगा? अब सोशल प्रेशर के अंदर आप कह सकते हो कि आजकल ना लोग उनके साथ ही रहते हैं जिनके पास पैसा हो। तो आप क्या कह सकते हो कि जो लोग हैं ना अपनी फ्लॉन्ट करने के लिए, मतलब शो ऑफ करने के लिए, वो सोचते हैं कि अगर उनके पास मटेरियलिस्टिक चीज़ें ज़्यादा है ना तो वो सोसाइटी में ज़्यादा नेम एंड फेम कमा सकते हैं। तो इसलिए क्या है कि उन्होंने अपनी एक मेंटालिटी बना रखी है कि वो पैसे के पीछे ज़्यादा भाग रहे हैं, मेक मोर मनी। तो इसलिए वो क्या है ज़्यादा ओवर टाइम काम कर रहे हैं, उनके पास वो क्या है सेलिब्रेशंस के डेज पे भी क्या है अपना टाइम जो, जो अपना काम है उसको ज़्यादा प्रेफरेंस दे रहे हैं as compare to the family members. That's why they are forgetting the Celebration of rituals and traditions. Okay ji, okay, मैंने आपको इसके अभी चार रीजंस बताए हैं, मैंने आपको इसलिए अलग-अलग एक्सप्लेन किए हैं ताकि आपको पता चले कि किस चीज़ के अंदर आप क्या-क्या एक्सप्लेन कर सकते हो। आप इन दोनों को मर्ज भी कर सकते हो। जैसे हमारा फर्स्ट और सेकंड पॉइंट था ग्लोबलाइजेशन और माइग्रेशन, आप उन दोनों को इंक्लूड कर सकते हो। जैसे आपने बोल दिया कि globalisation as well as migration, फिर जहाँ पे due to advancement of technology as well as transportation people have more access to the resources of foreign culture as well as they can shift there for different purposes. That's why they are forgetting the traditional values and traditions. और जो दूसरी साइड है, हमने थर्ड और फोर्थ किया है हेक्टिक शेड्यूल और सोशल प्रेशर। अब हेक्टिक शेड्यूल के अंदर ही सोशल प्रेशर को आप एक्सप्लेन कर सकते हो कि लोग एक तो अपने बच्चों की डिजायर्स को फुलफिल करने के लिए डे एंड नाइट काम कर रहे हैं और साथ में ही as well as social pressure की वजह से भी, क्योंकि उनको अपने आप को बेटर इमेज बनानी है सोसाइटी में, that's why. So let's talk about the problems कि इसकी वजह से जो ट्रेडिशनल फेस्टिवल्स हैं, सेलिब्रेशंस हैं, डिसअपियर हो रहे हैं, ये जो भी हो गए हैं, उनके कारण मेन प्रॉब्लम क्या राइज होता है। तो फर्स्ट तो हमारा यही है कि loss of cultures and identity, जो हमारे कल्चर्स है, आइडेंटिटी है, उनकी डिसअपियरेंस हो रही है, उसकी वजह से जितने भी कल्चर्स हैं, जो हमारी कंट्री की आइडेंटिटी है, वो लूज हो सकती है। अब वो लूज कैसे हो सकती है, तो आप इसमें क्या कह सकते हो, आप इसमें कह सकते हो कि एडवांसमेंट ऑफ टेक्नोलॉजी के कारण, माइग्रेशन के कारण, जितनी भी चीज़ें हैं जो लोग भूलते जा रहे हैं, उसकी वजह से क्या होगा कि जो लोग हैं, जो हमारे जितने भी पास्ट इवेंट्स हैं, कल्चर्स हैं, ठीक है, उनको लोग, उनको लोग, उनके बारे में लोगों को पता ही नहीं चलेगा, वो अनअवेयर रहेंगे उनके बारे में। अगर वो अनअवेयर रहेंगे तो उनको लोगों के सेक्रीफाइसेस के बारे में कैसे पता चलेगा? अगर उनको सेक्रीफाइसेस के बारे में ही नहीं पता चलेगा तो वो जो उनकी वैल्यूज़ हैं वो कभी सीख नहीं पाएँगे, जो कि उनकी लाइफ के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर वो वैल्यूज़ नहीं सीखते हैं तो हम कह सकते हैं कि इन द फ्यूचर टाइम कि जो भी आएगा उस टाइम में बहुत ज़्यादा कम हो जाएँगे, और जो लोग हैं वो फ्यूच-, जो फॉरेन कंट्रीज़ हैं उनकी तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट करेंगे। और इससे क्या होएगा, इससे ना इकोनॉमिक लॉस भी होगा। अब इकोनॉमिक लॉस कैसे होगा? इकोनॉमिक लॉस होगा क्योंकि इससे बहुत सारे लोगों के रोजगार जुड़े हैं। So let's talk about the problems कि जितने भी हमारे ट्रेडिशनल फेस्टिवल सेलिब्रेशंस डिसअपियर हो चुके हैं या फिर जो हो रहे हैं, उससे हमारी मेन प्रॉब्लम क्या राइज होगी। तो फर्स्ट होगी कि loss of cultures and identity, जो हमारी इंडिया की आइडेंटिटी है, कल्चर्स हैं, वो लॉस होती जा रही है। अब इससे हम क्या लिख सकते हैं, अब इसमें हम लिख सकते हैं कि अगर ये डिसअपियर हो जाएँगे तो उससे क्या होगा। अब डिसअपियर हो जाएँगे कि जो हमारी हिस्ट्री है, हेरिटेज है, जो हिस्ट्री हेरिटेज जिसकी वजह से जो किससे रिलेटेड है, जो हमारे जितने भी सेक्रीफाइजर्स हुए हैं, ठीक है, पैट्रियट्स हुए हैं, उनकी अगर उनको उनके बारे में पता ही नहीं चलेगा तो अगर ये ख़त्म ही हो गए तो लोग इनकी हिस्ट्री के बारे में अनअवेयर रह जाएंगे, अनअवेयर अबाउट द लेजेंड्स, जो कि लेजेंड्स की स्टोरीज है, अगर उनको उनके बारे में पता ही नहीं चलेगा, जिसके अंदर बहुत सारे मोरल वैल्यूज़ भी हैं और जो बहुत सारी मोरल वैल्यूज़ सिखाते हैं, ट्रेडिशंस सिखाते हैं, अगर वो लोग करेंगे तो हम कह सकते हैं कि जो लोग हैं वो कम सिविलाइज्ड बनेंगे। People will become less civilized और जो उनकी पैट्रियटिज्म की फीलिंग है वो भी ख़त्म हो जाएगी। So that's why it is the loss of culture. और साथ में क्या होगा, अगर किसी भी कंट्री की आइडेंटिटी लूज हो रही है तो हम क्या कह सकते हैं कि वो वैसे भी उनका जो रैंक है इन द नेशन वो भी डाउनफॉल हो जाएगा। So let's talk about second problem कि सेकंड क्या प्रॉब्लम होगी, तो हम कह सकते हैं कि सेकंड प्रॉब्लम होगी डेफिसिट ऑफ गवर्नमेंट रेवेन्यू। अब डेफिसिट का मतलब क्या होता है? डेफिसिट का मतलब होता है घाटा होना। अब डेफिसिट ऑफ गवर्नमेंट रेवेन्यू में क्या होगा, तो हम क्या कह सकते हैं कि लोगों का जो गवर्नमेंट है उसका मेजर सोर्स क्या है अर्निंग का, मेजर सोर्स क्या है? मेजर सोर्स है हमारी टूरिज्म। अब अगर जो हमारे कल्चर्स हैं, इवेंट्स हैं, म्यूजियम्स हैं, अगर वो डिसअपियर हो जाएंगे कि उनकी कोई वैल्यू ही नहीं रहेगी, लोग उनके बारे में जानेंगे ही नहीं, तो लो टूरिज्म होगा। और अगर लो टूरिज्म होता है तो इससे क्या होगा कि लोगों की लाइफ के ऊपर भी इफेक्ट होगा, जो लोग हैं वो अनएम्प्लॉयड ज़्यादा होंगे। अगर अनएम्प्लॉयड ज़्यादा होंगे तो इससे क्या है, इकोनॉमिक क्राइसिस आएगा। अब इकोनॉमिक क्राइसिस आएगा तो क्या है, स्टारवेशन भी होगी, हंगर भी होगी, लोग भूखे भी मरेंगे, ठीक है, इकोनॉमिक क्राइसिस आएगा और फाइनेंशियल भी क्राइसिस आएगा, जिससे कि हम कह सकते हैं कि जो हमारी कंट्री है वो बहुत ज़्यादा डाउनफॉल में जाएगी और क्या है, हम कह सकते हैं कि इन्फ्लेशन बढ़े ही बढ़ेगा, तो हम ये बोलेंगे। So let's talk about the solutions कि इनको सोल्व करने के लिए क्या किया जा सकता है, चाहे वो प्रॉब्लम है या फिर रीज़न है, इसके लिए हम क्या कर सकते हैं। तो फर्स्ट हम पॉइंट हमारा आएगा अवेयरनेस कैंपेन। अब अवेयरनेस कैंपेन, अवेयरनेस कैंपेन में क्या कर सकते हैं कि गवर्नमेंट को अवेयरनेस कैंपेन लगाने चाहिए जहाँ पे लोगों को अवेयर करना चाहिए कि ट्रेडिशंस और कल्चर्स की वैल्यूज़ क्या है, कि ये क्यों सेलिब्रेट किए जाते हैं। हम कह सकते हैं कि वो सिग्निफिकेंस बता सकते हैं, इम्पोर्टेंस बता सकते हैं इनकी, ताकि लोग हैं क्या मोटिवेटेड हों, उनको उनके बारे में पता चले, जिससे क्या है कि वो भी उनको सेलिब्रेट करने के ट्राई करें। और हम ये भी बोल सकते हैं कि हमें इसमें अवेयरनेस कैंपेन में बताना चाहिए कि हर कंट्री के कल्चर की अपनी अपनी इम्पोर्टेंस है। सो इससे क्या होगा कि जो लोगों को अगर उनके पैट्रियट्स के बारे में, सेक्रीफाइसेस के बारे में पता चलेगा तो उनको ज़्यादा क्यूरियोसिटी होगी। अगर उनके अंदर क्यूरियोसिटी होगी तो क्या है वो जो, जो लोग हैं वो ज़्यादा विजिट करेंगे लाइब्रेरीज उनके बारे में ज़्यादा जानने के लिए। तो आप सेकंड सॉल्यूशन क्या बता सकते हो? सेकंड सॉल्यूशन बता सकते हो एजुकेशन प्रोग्राम्स। अब एजुकेशन प्रोग्राम्स कौन शुरू करेगा? एजुकेशन प्रोग्राम्स शुरू करेंगे हमारी स्कूल्स और इंस्टीट्यूशंस। अगर स्कूल्स और इंस्टीट्यूशंस एक स्पेशल एजुकेशन प्रोग्राम रखते हैं, मतलब उनके पार्ट ऑफ सिलेबस में रखते हैं, उनसे एक्टिविटीज़ करवाते हैं, उनको उनके बारे में नॉलेज प्रोवाइड करते हैं, तो हम कह सकते हैं कि पार्ट ऑफ सिलेबस होना चाहिए। अगर पार्ट ऑफ सिलेबस होगा तो उनको उनके बारे में पता चलेगा। इससे क्या होगा कि जो यंग जनरेशन है वो ज़्यादा इंक्लूड होगी। अगर यंग जनरेशन को ऑलरेडी पहले से ही पता है कि उनके क्या-क्या सिग्निफिकेंस है, तो क्या होगा कि वो बड़े होके भी उनको फॉलो करेंगे, जिससे क्या होगा कि वो उनकी इम्पोर्टेंस के बारे में जानेंगे और जो हमारे ट्रेडिशनल फेस्टिवल्स हैं वो जो डिसअपियर हो रहे हैं उनको प्रिजर्व करने का बहुत बेस्ट तरीका है अगर यंग जनरेशन को इंक्लूड किया जाए। So let's talk about the last solution for this. हाँ, तो हमारा लास्ट सॉल्यूशन हो सकता है कि हम करें organisation of social events, organisation of social events. अब सोशल इवेंट्स में क्या आएगा? अब जैसे हमने बोला कि जो ना पेरेंट्स है वो बहुत ज़्यादा बिजी हैं, बट वो वीकेंड्स पे, अब वीकेंड्स पे तो ऑर्गेनाइज कर ही सकते हैं। हम कह सकते हैं कि उनको कल्चरल इवेंट्स ऑर्गेनाइज करने चाहिए जहाँ पे हर कल्चर को डांस परफॉर्मेंस के थ्रू, आर्ट के थ्रू, हम कह सकते हैं कि आर्ट के थ्रू उसको डिस-, डिस्प्ले करना चाहिए ताकि लोग उसके बारे में ज़्यादा अवेयर हों। और जिससे क्या होगा, अगर लोग ज़्यादा अवेयर होंगे तो हम क्या, अगर इन इवेंट्स को देखने के लिए अब टूरिज़्म भी बढ़ेगा। अगर अब टूरिज़्म बढ़ेगा तो इससे क्या होगा, जो गवर्नमेंट की रेवेन्यू है वो भी स्टेबल हो जाएगी। So these were the three solutions for this. So that's the end of the video. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share and subscribe.